नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने कई बार बहुत सारे घरों के बाहर देखा होगा कि वह उनके घर के दरवाजे के ऊपर घोड़े की नाल टंगी हुई दिखाई पड़ती है। पर क्या आप जानते हैं कि घोड़े की नाल के बहुत सारे लाभ आपको हासिल हो सकते हैं? अगर आपके घर में धन नहीं टिकता, हमेशा क्लेश रहता है, लोगों की बुरी नजर का प्रभाव रहता है या फिर नकारात्मकता बढ़ गई है, तो ये वीडियो आप पूरा जरूर देखें और जानिए कि घोड़े की नाल कैसे आपको इन सभी चीजों से मुक्ति दिला सकती है। तो दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि घोड़े की नाल का सही उपयोग करके कैसे आप अपने जीवन में बदलाव महसूस कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उस बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की सूचना आपको आपके मोबाइल पर मिल सके। घोड़े की नाल को कहाँ लगाना चाहिए? दोस्तों, सबसे पहले तो घोड़े की नाल को आपके घर के मुख्य दरवाजे पर ही लगाना चाहिए। घर के अंदर यानी किसी दरवाजे पर भूल से भी ना लगाए, क्योंकि इसका उल्टा असर भी हो सकता है। इसे ज्योतिष शास्त्र में शुभ माना नहीं जाता। और ध्यान रहे कि घोड़े की नाल को हमेशा अंग्रेजी शब्द यू की तरह लगाना चाहिए, लेकिन घोड़े की नाल को लगाने से पहले ये बातें अवश्य ध्यान में रखें। घोड़े की नाल को लगाने से पहले उसे एक दिन के लिए लाल कपड़े में लपेटकर मंदिर के अंदर रखना चाहिए। नाल को सीधे बाजार से लाकर कभी भी नहीं लगाना चाहिए। और जब आप नाल को दरवाजे पर लगाने जाए तब कुमकुम से नाल के ऊपर गणेश अवश्य बनाएं। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होने लगता है और घर में सुख और समृद्धि आती है। अगर आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ गई है, बार बार परिवार के सदस्यों के बीच में क्लेश हो रहा है, घर में धन की कमी है, तो आप काले घोड़े की नाल को कुमकुम के पांच तिलक लगाएं और दरवाजे के बाहर उल्टा यू शब्द की तरह मुख्य द्वार पर लगाएं। किंतु उल्टा यू की तरह नाल लगाकर उसके ऊपर एक छोटा सा आईना जरूर लगा ले। आप खुद देखेंगे कि आपके घर से नकारात्मक शक्तियां दूर भाग जाएंगी। यह आपको बता दें कि काले घोड़े की नाल के ऊपर आईना लगाना सबसे उत्तम माना गया है और यह घर के मुख्य द्वार पर ही लगाना चाहिए। कहते हैं कि इससे बुरी नजर का असर नहीं होता और बुरी शक्तियां घर से दूर रहती है। अगर आपके घर को किसी की नजर लग गई हो या आपके किसी घर के सदस्य पर किसी ने टोटका कर रखा हो तो शनिवार के दिन घोड़े की नाल लीजिए और काले धागे को जिस व्यक्ति पर नजर लगी हो उसकी लंबाई जितना नाप लीजिए। अब इस धागे को आठ गांठें लगाकर नाल पर बांध दीजिए। अब इस नाल को कहीं भी मिट्टी के नीचे दबा दीजिए, इससे बुरी नजर का असर खत्म हो जाएगा। अगर आपका व्यापार सही से नहीं चल रहा हो या उसमें बार बार नुकसान उठाना पड़ रहा हो तो अपनी दुकान के बाहर घोड़े की नाल का प्रयोग अवश्य करें। आपकी धन प्राप्ति की संभावना कई गुना बढ़ जाएगी। अगर घर में क्लेश का माहौल है, आपसी प्रेम खत्म हो गया है, ऐसी स्थिति में हो सकता है कि शनिदेव की कुदृष्टि आप पर पड़ी हो। शनि महाराज कर्मफल के देवता है, उनकी कुदृष्टि से देवता भी भयभीत हो जाते हैं। शनि महाराज को प्रसन्न करने के लिए शनिवार के दिन सरसों के तेल में काले तिल मिलाकर द्वार पर लगे घोड़े की नाल के दोनों सिरे पर तिलक करें। इससे शनि महाराज का प्रकोप कम हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी घोड़े की नाल से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें।
अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में जय शनिदेव अवश्य लिखें। धन्यवाद।